एक इंटर्विव में रिया चक्रवती ने सौरगे सुसांद सिंग राजपूत और भाई सोविक चक्रवती के बॉंड के बारे में बात की है रिया ने भाई सोविक और सुसांद के प्यार के बारे में बात की और बताया कि किस सरा से सुषान्थ उन्हें अपनी दूसरी पत्नी बता कर मजाग उड़ाते थे चुकि दिवगंद अभीनेता सुषान्थ सिंग राजपूत की मौत के मामले की जाच चल रही है और उनकी प्रेमी का रिया चकरवती मुख्य आरोपियों में से एक है सुषान्थ मामले की पूरी कहानी तब बदल गई जब पटना में सुषान्थ की पिता केके सिंग ने रिया और पांच अन्य लोगों के खिलाफ आत्मद्या के लिए उक्सानी का आरोप लगाया अब एक इंटर्विव में रिया चकरवती ने सुषान्थ सिंग राजपूत और भाई शोविक चकरवती के एक दूसरी साथ रिष्टे पर बात की रिया ने बताया कि सुषान्थ भाई शोविक को अक्सर अपनी दूसरी पत्नी बताकर मजाख उडाते थे रिया ने यह भी खुलासा किया कि सुषान्थ और उनके भाई शोविक ने एक दूसरी साथ एक महां रिष्टा शेयर किया है रिया ने कहा शोविक और सुषान्थ की बीच में काफी प्यार था वास्तर में वे कभी कभी मजाग वे उड़ाता था कि शोबिक मेरी सौतन है रिया चक्रवती ने अपनी यूरोब यात्रा का विवरन भी शेयर किया अभी नेत्री ने खुलासा किया कि शोबिक, सुशान्थ और उनके साथ इटली क्यों गए थी इस बारे में बात करते हूए रिया ने बताया इटली की यात्रा में मेरा भाई हमारे साथ शामिल हुआ वै भी शोषान्थ की जोड़ देने के बाद रिया ने आगे बताया कि उसका भाई इस यात्रा के बारे में भी उलजर्मे था कि वे अपनी बेहन और उसके बॉइफ्रेंड के साथ जाकर क्या करेगा लेकिन वे फिर भी गया सुशान के जोड़ देने के बाद रिया चकरवती पर F.I.R. दर्ज है और उनसे C.P.I. और मुमई पुलिस ने कई घंटे की पूछताज भी की है